यहाँ हमें दो फ्रैक्शंस को मल्टीप्लाई करना है। अब देखो यहाँ एक mix fraction three two by five है। अब इन दोनों को ऐसे तो हम मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, तो थ्री टू बाई फाइव को हम लिख सकते हैं three plus two by five. Mix fraction को हम ऐसे भी लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा three plus two by five into four by seven. अब इसको हम इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो पहले हम ब्रैकेट को सॉल्व कर लेते हैं। अब देखो यहाँ एक फ्रैक्शन है और यहाँ सिर्फ थ्री है, तो थ्री को हम लिख सकते हैं थ्री बाई वन, तो ये भी फ्रैक्शन बन गया। अब इन दोनों फ्रैक्शन को ऐड करने के लिए पहले हमें इनका डिनोमिनेटर सेम करना पड़ेगा, तभी हम दोनों को ऐड कर सकते हैं। अब दोनों का डिनोमिनेटर सेम करने के लिए हम करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई। तो यहाँ थ्री के साथ मल्टीप्लाई होगा फाइव प्लस टू के साथ मल्टीप्लाई होगा वन, और डिनोमिनेटर में आएगा इन दोनों का प्रोडक्ट वन इंटू फाइव और बाहर आ जाएगा इंटू फोर बाई सेवन। अब इन सबको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा fifteen plus two by five into four by seven. और फिफ्टीन प्लस टू हो गया सेवनटीन, तो हमें मिल गया seventeen by five into four by seven. अब देखो यहाँ दो फ्रैक्शंस हैं। अब फ्रैक्शंस को मल्टीप्लाई करने के लिए हम न्यूमरेटर्स को साथ में मल्टीप्लाई करते हैं और डिनोमिनेटर्स को साथ में मल्टीप्लाई करते हैं। तो ये हो जाएगा seventeen into four by five into seven. अब सेवनटीन इंटू फोर करेंगे तो हमें मिलेगा फोर वन ज़ा four plus two six, sixty eight. तो ये आ गया सिक्सटी एट और सेवन फाइव से हो गया थर्टी फाइव, तो हमें मिल गया sixty eight by thirty five. अब देखो यहाँ सिक्सटी एट थर्टी फाइव से बड़ा है, अब न्यूमरेटर बड़ा है तो हम इसको मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लेते हैं। अब मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए हम सिक्सटी एट को थर्टी फाइव से डिवाइड करेंगे। तो देखो थर्टी फाइव इंटू टू करेंगे तो हमें मिलेगा थ्री टू ज़ा six plus one seven, seventy, जो सिक्सटी एट से बड़ा है। तो हम लेंगे थर्टी फाइव वन ज़ा थर्टी फाइव। अब सिक्सटी एट से थर्टी फाइव माइनस करेंगे तो हमें मिल गया थर्टी थ्री। अब इसको मिक्स फ्रैक्शन में लिखने के लिए ये होता है नंबर, ये होता है न्यूमरेटर और ये हो जाता है डिनोमिनेटर। तो यहाँ से हमें सिक्सटी एट बाई थर्टी फाइव मिल जाएगा one thirty three by thirty five. तो हमारा आंसर हमें मिल जाएगा one thirty three by thirty five.